अपने शोध के दोरान एक समुद्री जीव विग्यानी ने पानी से भरे एक बड़े टैंक में शार्क को डाला। कुछ देर बाद उसने उसमें कुछ चारा मचलियां डाल दी। चारा मचलियों को देखते ही शार्क तुरंट तैर कर उनकी ओर गई और उन पर हमला कर उन्हें खालिया। समुद्री जीव विग्यानी ने कुछ और चारा मचलियां टैंक में डाली और वे भी तुरंट शार्क का आहार बन गई। अब समुद्वी जीविज्यानी ने एक कांच का मजबूत पारदर्शी टुकड़ा उस टेंट के बीचों बीच डाल दिया। अब टेंट दो भागों में बन चुका था। एक भाग में शार्क थी। दूसरे भाग में उसने कुछ चारा मचली डाल दी। विभाजक पारदर्शी कांच से शार्क चारा मचलियां को देख सकती थी। चारा मचलियों के देख शार्क फिर से उन पर हमला करने के लिए उस और तैरी। लेकिन कांच के विभाजक टुकड़े से टक्रा कर रह गई। उसने फिर से कोशिश की। लेकिन कांच के टुकड़ लेकिन सफल ना हो सकी. अंतता थक हार कर उसने एक दिन हमला करना छोड़ दिया और टैंट के अपने भाग में रहने लगी. कुछ दिनों बाद समुद्री जीव विज्यानी ने टैंट से वह कांच का विभाजक हटा दिया. लेकिन शार्क ने कभी उन चारा मचलियों पर हमला नहीं किया क्योंकि एक कालपनिक विभाजक उसने दिमाग में बस चुका था और उसने सोच लिया था कि वह उसे पार नहीं कर सकती. सी, जीवन में असफलता का सामना करते करते कई बार हम अंदर से तूट जाते हैं और हारमान लेते हैं हम सोच लेते हैं कि अब चाहे कितनी भी कोशिश कर लें, सफलता हासिल करना नामुम्किन है और उसके बाद हम कभी कोशिश ही नहीं करते जबकि सफलता प्राप्ती के लिए अन्वरत प्रयास आवश्चक है, परिस्थितियां बदलती रहती है इसलिए अतीद की असफलता को दिमाग पर हावी न होने दें और पूरी लगन से फिर मेहनत करें सफलता आपके कदम चुमेगी